Hey guys, welcome to Abhishekja classes, कैसे हैं आप लोग? तो हम लोग अभी दिनो पॉंदू Andrews College का पुड़ा कपुड़ा form fill up process जानेंगे इसी वीडियो में इससे पहले मैं बता दू कि हम लोग के course launch करने वाले हैं B.com semester 1 at only 14.99 इसका मतलब होता है 250 रुपया महिना में आप लोग B.com semester 1 हमसे पर सकते हैं इसका demo video already मैंने upload किया है इसके पहले वाला video ही इसका demo video है आप लोग देख सकते हैं पुड़ा का पुड़ा videos 250 रुपया प्रती महिना में आप लोग यहां पर सकते हैं पुड़ा का पुड़ा semester 1 all subjects join करने के लिए क्या करें join करने के लिए आप लोग को whatsapp करना परेगा whatsapp number description में दिया हुआ है फिर भी मैं बता देता हूँ आप लोग लिख लीजे 8910499229 ठीक है semester 1 का all subject यहां पर कराया जाएगा बीकॉंग semester 1 का all subject यहां पर कराया जाएगा ठीक है चलिए अब देखते हैं दिनों बंदू एंड्रियोफ कोलेज के लिए सबसे पहले आप लोग को Google में सर्च करना परेगा दिनों बंदू एंड्रियोफ कोलेज उसके बाद यह वेबसाइट पर आप लोग को क्लिक कर देना परेगा वेबसाइट पर आप लोग यहां पर क्लिक करेंगे तो यहां पर देखेगा online admission का आजाएगा online admission का यहां पर undergraduate पर आप लोग को क्लिक करना है undergraduate पर क्लिक करने के बाद यहां पर सबसे पहले आप लोग को scroll करके इसको नीची आ जाना है ठीक है यहाँ पर apply online पहले करना है apply online के उपर click कर दिजे apply online के उपर click करके यहाँ पर I understand and agree पर आप लोग यहाँ पर click किजे continue कीजिए इसके उपर उसके बाद आप लोग देख लीजे आप लोग को Are you existing applicant in the college? यहाँ पर Yes कर देंगे, यहाँ पर No कर देंगे, क्योंकि आप लोग new applicant नहीं है, ठीक है, आप लोग new applicant है, सबसे पहले आप लोगो को इधर WhatsApp नमबर डालना पड़ेगा, तो WhatsApp नमबर यहाँ पर आप लोगो अपना डाल देंगे, इसके बाद आधार नमबर डालना पड़ेगा, आधार नमबर आप इसी नमबर पर मुझको DM कर सकते हैं, यहाँ पर इसी नमबर पर मुझको DM कर सकते हैं, आप लोगो को अगर admission चाहिए होगा, WhatsApp कीजेगा अब फोन मत कीजेगा, WhatsApp कीजेगा, यहाँ पर देखिए, आधार नमबर यहाँ पर आप लोगो को डालना परेगा, तो आधार नमबर यहाँ पर अपना डाल दीजेगा, कोई भी, जो भी आपका आधार नमबर है, उसके बाद first and middle name आपका डालना है, first and middle name क्या है, जैसे मेरा first name है अभिशेक, आप लोग caps lock का use कीजेगा, मैंने तो छोटा लेटर में लिख दिया, लेकिन आप लोग caps lock का use कीजेगा, last name डालिएगा, last name यहाँ पर मेरा ज्छा, उसके बाद देखिए, आप लोग कोई से city से आये हों, वो city लिखना जरूरी है, जैसे कोई जारकंट से आता है, तो जारकंट लिखना जरूरी है, उसके बाद registered with Calcutta University, तो यहाँ पर आप लोग को no कर दिना है, simply no कर दिना है, no का option में click करना है, appeared part 1 exam, यहाँ पर भी no कर दिना है, simple बात है, इसके बाद देखिए, इसके बाद यहाँ पर name of the examination, जैसे HS दिखा रहेगा, तो higher secondary आप लोग लिख सकते हैं इसका, उसके बाद देखिए, यहाँ पर लिखा रहेगा, आप कौन से category के हो, तो मैं यहाँ पर general select कर ले रहा हूँ, अगर SCST हो, तो SCST select कर ले ना, तो ठीक है, उसके बाद यहाँ पर, इसके बाद, यहाँ पर देख लो, caste valid certificate आपके लिए applicable नहीं है, क्योंकि आप लोग अगर general हो, तो कोई caste certificate नहीं है, disability अगर है, तो यहाँ पर लिख सकते हो, disability नहीं है, तो कोई दिक्कत है नहीं, यहाँ पर देखिए, board, council, कौन से board से पड़िछा दियो हो, तुम देखो, जैसे कि बहुत कोई, West Bengal Board से पड़िछा देता है, तो West Bengal Board हम लोग लिखेंगे सीधा, सर्च करके लिखेंगे, सर्च नीचे में रहेगा, West Bengal Board ठीक है, यहाँ पर West Bengal Council of Higher Secondary Education, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे, ठीक है, Higher Secondary, Not Secondary, यहाँ पर past from non-formal education, यहाँ पर new कर दिना है, simply अगर non-formal education से तुम पड़े हो, तो of course करना है, यहाँ पर roll number आपको डाल देना है, यहाँ पर, तो roll number आप लोग यहाँ ऐसे करके, roll और number बाइफर्केट करके, admit car पर रहता है, वो लोग आपको डालना है, ठीक है, इसके बाद next आप लोग दबा देंगे, next, next यहाँ पर option में आएगा, तो next में आप लोग क्या करना है, add subject from list, तो आप लोग को अपना subject डालना है, देखिए, जैसे पहला subject हम लोग क्या चूज करेंगे, पहला subject, पहला subject हम लोग यहाँ पर, सबसे पहले दिखे, first language के basis पर आप लोग चूज कीज़ेगा, first language में क्या है आपका, जैसे first language में किसी के सब्सका बिंगॉली रहता है तो, English रहता है, तो ऐसे ऐसे करके, खूज कीज़ेगा, 100 marks का full marks रहेगा, obtained marks आप लोग को कितना मिला है, जैसे obtained कितना है, हिंदी में आप लोग को कितना मिला है, इसको search करेना और उसके बाद scroll करना यहां पर इंग्लिश यहां पर लिखा हुआ है इसको select करके यहां पर अपने marks English का भी marks यहां पर बिठाना है जैसे मैंने यहां पर 86 बिठा दिया ठीक है accountancy आप लोग बिठा देंगे तो accountancy में आप लोगो जितना मिला होगा उतना आप लोग लिखिएगा जैसे 80 आपको मिला है 80 आपको मिला है तो 80 आप लोग लिखिएगा इसके बाद दिखिए आप लोग वापस से add subject from list कीजिएगा और यहां पर मैं search करता हूँ search वाला भी option है यहां पर देखिए आप लोग search कर सकते हैं मैं यहां पर search करता हूँ business studies business studies अगर search किजिएगा यहां पर देखिए business studies आप लोगो search करके यहां पर डाल देना पड़ेगा simple बात है okay मतब done में करना परेगा और यहां पर माल देखिए आप लोगो 90 मिला है तो 90 लिखिएगा इसके बाद देखिए इसके बाद हम लोग यहां पर पाच्वा subject अपना लेगे 5th subject लेगे 5th subject माल देखिए costing and taxation आपका तो costing and taxation यहां पर directly search कर लेना है यहां पर दन करना है उसको अफकोस इसको डन करने के बाद आप लोग देखिए इसका marks बिठाना है marks यहां पर 80 मिला है तो आपको 80 बिठाना इसको 5th subject यहां पर देखिए यहां पर उसके बाद नेक्स्ट दबा देना है simply बात है next दबाने के बाद यहां पर select a course जालना परेगा selected course में आप लोग यहां पर directly English मेरेगा आपको और यहां पर alternative English choose किजिगा वरना आपको बेंगॉली choose करना होगा तो बेंगॉली choose किजिगा कोई दिक्कत ऐसा है नहीं इसके बाद select a course आप कौन सा course यहां से करना चाहते हैं बीकॉम करना चाहते हैं तो बीकॉम accounting and financial honors यहां पर ठीक है उसके बाद select a specific combination यहां पर just subject specified by CU honors डिरेक्ली आप लोग को यहां पर दे जेना है ठीक है eligibility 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 आप लोग को देख लेना है ठीक है eligibility देखने के बाद आप लोग को यहां पर eligibility देखने के बाद यहां पर आप लोग को next कर देना है next करने के बाद और भी सारे details आप लोग को बढ़ने है जैसे कि date of birth यहां पर आप लोग बढ़ देंगे date of birth आप लोग सही सही से बरना वरना गलत हो जाएगा तो फिर पंगा हो सकता है तुमारे साथ उसके बाद देखो country इंडिया ही रहेगा और यहाँ पर आप लोग देदेंगे कुछ भी अपने आपने गार्जन का मोईल नंबर गार्जन पापा भी हो सकता है ममी भी हो सकता है आपका यहाँ पर देखे नेशनलेटी इंडियन सी रहे उसके बाद आप लोग कुछ भी एक email आईडी यहाँ पर दे सकते हैं email जो आपका official रहेगा वह इमेल आईडी देजेगा औरना आपका mail नहीं आएगा college का ठीक है इसके बाद हिंदूसम डिलीजन है father's name जो भी है तो father's name आप लोग को यहाँ पर डाल देना है simply और father's name डालने के बाद यहाँ पर आपका blood group डालना है जैसे किसी का O plus है तो O plus ही डालेंगे उसके बाद देखे यहाँ पर father's occupation service करते है service business करते है या तो कुछ और काम करता है तो कुछ और काम ओके यहाँ पर देखे हम लोग अब यहाँ पर लिख रहे हैं address यहाँ पर लोग लिख सकते हैं अपना full address लिखेगा कोई दिक्तत नहीं है address अकर नहीं लिखेगा तो गलत हो जाएगा फिर mother's name यहाँ पर आप लोग डाल दीजिएगा mother's name आप लोग यहाँ पर correctly correctly सब कुछ डालिएगा ताकि आपका सब यहाँ पर हो पाए उसके बाद देखिए mother's occupation लिख देना है अगर mother's आपका housewife है उसके बाद देखिए are you equipped with digital learning online learning आप कर सकते हैं yes कर देजिएगा simple बात है यहाँ पर nearest landmark में आप लोग जो landmark है जो landmark है आपका जैसे की कुछ भी हो सकता है आपका landmark तो वो आप डाल दीजिएगा simple बात है डालने के बाद देखिए locality type यहाँ पर urban डालेगा इसके बाद देखिए you are belongs to BPL family यहाँ पर no कर दीजिएगा अगर BPL family में तुम yes कर देगे तो यहाँ पर certificate number माँगेगा भाई इसलिए no कर देना simple बात है are you a first generation learner तुम पहला आदमी हो जो graduate हो यह तुम्हारा भाईया किया हुआ है पापा किया हुआ तो no करना या तो तुम पहला आदमी हो तो yes कर देना simple बात है इसके बात देखो यहाँ पर level of participation यहाँ पर not applicable कर देना simple अगर sports quota में हो तभी level of participation कर देना वड़ना not applicable कर देना simple बात है यहाँ पर देखो अपना city डालना city जैसे मैं यहाँ पर कॉलकादा डालता हूँ तुम्हारा city अगर कुछ और होगा तो कुछ और डालना यहाँ पर देखो यहाँ पिन को डाल रहा ह च्री लाक रुपीस और यहाँ पर next कर देना है simple next करने के बाद यहाँ पर तुमको photo choose करना है JPG और JPG format में 50 किभी के अंदर अंदर तो 50 किभी के अंदर अंदर जो जो pictures रहेगी वो pictures तुमको यहाँ पर देना परेगा तुक्क है उसके बाद यहाँ पर देखो यह हम pictures डाल सकते हैं अच्छा इसको edit भी करना परेगा इस तरह से कुछ भी photo यहाँ पर डाल सकते हैं कुछ भी कुछ भी मट डालना वन्न मैं ही डाल रहा हूं यहाँ पर photo डालना उसके बाद देखो यहाँ पर signature डालना, signature इस तरह से आप रूप डाल सकते हैं, ठीक है, signature डाल देना, यहाँ पे admit card का proof डालना, admit card का कुछ बी ऐसे proof डाल देना यहाँ पे, mark sheet डालना, 150 kb के अंदर-अंदर रहना चाहिए mark sheet, 150 kb के अंदर-अंदर mark sheet रहना चाहिए, देना इसे नहीं डालना ना जालना है यह बॉक्स में टिक कर देना है टिक करने के बाद सब्मिट का बटन यहां पर दबा देना है सब्मिट का बटन दबाने के बाद तुम्हारे पास एक OTP भूशेगा, वो OTP को दरा ध्यान से, OTP बाद में आता है थोड़ा सा, लेट भी आ सकता है, इसके लिए थोड़ा सा, अगर फोन नमर में नहीं आया, तो अफ़ास, इमेल आईडी में चेप करना, मैं भी अभी चेप कर रहा हूं, इमेल आईडी में, लेकिन, यहां पर देखे दोस्तों, OTP देनी के तो ट्राई किया हूं, लेकिन यहां पर OTP नहीं आ रहा है, मेरे फोन में, तो जस्ट आपको क्या करना है, OTP देखे, आप लोग को, जस्ट एक फॉर्म निकलेगा, वो फॉर्म को आप लोग को जस्ट ब्रेंड कराकर निकाल लेना है बस इसका admission process यहीं पर खतम हो जाएगा, कोई कारण वर्स पे मैंने email ID गलत डाला था, इसलिए OTP यहां पर नहीं आया, आप लोग सब कुछ सही सही डालिएगा, तो OTP आपका बिलकुल अच्छे से आ जाएगा, और OTP डालने के बाद यहां पर validate OTP में आप लोग क्लिक करके आप लोग का सामने एक form खुल जाएगा, वो form को आप लोग को download कर लेना है नीचे से, बस आपका admission procedure खतम हो, आपका form फिले procedure दिनो बंदू entry of college में खतम हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, मिलता है next video में, तब तक के लिए bye, और sorry OTP नहीं आया, इसलिए मैंने नहीं दिखा पाय इसकी further process, लेकिन इसका further process कुछ है नहीं, जादा कुछ, चलिए